नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org Assalamualaikum and welcome to नई सुभा Maths Tutorials for Foundation Course मैं हूँ अनम तारिक आज का हमारा टापिक है addition और subtraction के बीच का relation और इनकी terms So let's get started सबसे पहले बात करते हैं हम terms की कि addition और subtraction में हम क्या terms use करते हैं addition में दो या दो से ज़ादा values को add किया जाता है addition की terms addition में जो values आपस में add हो रही होती हैं उनको कहते हैं addend A, D, D, E, N, D addend और इन दोनों values को add करने के बाद जो answer आता है वो होता है sum S, U, M, sum For example, 2 plus 4 is equal to 6 यहां 2 और 4 addends हैं और 6 sum है addition में हम values के order को change कर सकते हैं 2 plus 4 या 4 plus 2 subtraction subtraction में हम जिस नमबर में से minus करते हैं उस नमबर को कहा जाता है minuend M, I, N, U, E, N, D minuend और जिस value को subtract किया जाता है उसे कहते हैं subtraction S, U, B, T, R, A, H, E, N, D subtraction और subtraction के बाद जो answer आता है उसे कहते हैं difference D, I, F, F, E, R, E, N, C, E difference और राइट अब हम देखते हैं कि addition और subtraction में किस तरह से link होता है Look at the simple equation 2 plus 3 इस example में 2 और 3 दो parts है अब इन दोनों parts को total करने से हमें मिलता है whole whole है 5 इसको हम इस तरह से भी देख सकते हैं part, part, whole, model part plus part is equal to whole अब हम देखते हैं कि ये subtraction के साथ किस तरह से link है जैसे कि हमारा model है addition का part plus part is equal to whole subtraction का model है whole minus part is equal to part 2 and 3 दोनों parts हैं और इसका whole है 5 अब subtraction के formula को देखते हुए हम whole minus part is equal to part को देखेंगे whole 5 है तो 5 minus 3 is equal to 2 जोके 5 का other part था addition में हम दो यदो से जादा parts को add करके एक whole total निकालते हैं subtraction में हमें total whole पता होता है और उसमें से कितना part minus करना है ये पता होता है तो minus करने के बाद उसी whole का other part answer में आ जाता है और जो answer आता है minus करने के बाद उसे कहते हैं difference आप मुझे बताएं कि जो answer आता है addition के बाद उसको क्या कहते हैं whole तो कहते हैं और क्या कहते हैं ये बताना है आपने मुझे comment box में ये था हमारा आज का टॉपिक, मिरते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए, अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए ये डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्टे के जराए इस्तमाल कीजिए